नए विडियोज देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें केम छो विद्यार्थी मित्रो आजे आपणे दोरण आठ विशय हिंदी दृतिय शत्रमा कविता छो भणिशु कविता छो टुफानो की ओर सिव मंगल सी शुमन 5 अगस्त 19 पंदर को ग्राम जगरपूर जिल्ला उन्नाव उत्तरप्रदेश में बनारस हिंदू विश्व विद्यालय में M.A.P.H.D. अनेक अध्यन संस्थाओ विश्व विद्यालयों तथा हिंदी संस्तान में उच्चतम पदोपर कारिय किया तथा अनेक देशों की यात्रा की 19 जुमतर में मिट्टे की बारात पर शाहित्य अकादमी तथा उन्नी सो प्यावन में भारत भारती पुरशकार से सन्मानित 19 जुमतर में भारत सरकारदवारा पदस्री से सम्मानित हिलोल जीवन के घान युग का मोल प्रलै सुजन विश्व बदलता ही गया विद्य हिमातलय मिट्टे की बारात वानी की व्यथा कटे अंगुठो की बंदनवारे उद्धन और विकाश प्रक्रती पुरुष कालिदास प्रस्तुत कवीता में कवी सिव मंगलसी शुमन ने सदा संगर्ष में रहकर अपने लक्ष की और बटने की प्रेणादी है जीस तरह आग में रहकर सोना निखरता है उशी तरह भाधाय हमें जीवन की नई राह दिखाती है तथा आगे बटने के लिए हमारे इरादों को मजबुत बनाती है इस कवीता में धैरिय, गती शिलता, साहस और संगर्ष रत रहना जैसे मुल्य उजगार किये है हमारे जीवन में संगर्ष में है कि इस जीवन में कठी नाईया आती ही रहती है कि आपनों जीवन चे संगर्ष में छे आपना जीवन गणे बधी कठी नाईयो आवे छे एतले कि मुस्केल्य गणे आवती होई छे हमें उनसे गब्राना नहीं चाहिए एतले आपने के एनाधी गब्रावू जोईये नहीं हिम्मत हार्वी जोईये नहीं पुरे आत्मविश्वास और साहस से उनका सामना करना चाहिए कि पुरा आत्मविश्वास ती और साहस ती जी मुस्केली छे एननों सामनों करवो जोईये इस संसार सागर में अपने जीवन की नाव को पार लगाने का यही एक उपाय है कि आपने आ संसार मां सागर जे ए जीवन मां आपने नाव ने पार करवानी चे आपना जीवन ने पार करवानों चे गम्मे तेटली मुस्केली आपड़ा जीवन मा आवे, पड़ हिम्मत हारे ने बेशवानों न थी, कोई पड़ मुस्केली होई एनो शामनों करवानों छे, आपड़ो आ नईया रुपीजे जीवन छे, खोड़ी नी जियो जीवन छे, एहोड़ी ने आ पार्थी पेले पार ल नाविक निजपतवार आज सिंधुने 20 उगला है लहरों का योवन मजला है आज रदय में और शिंधु में साथ उठा है जवार तुफानों की और घुमादो नाविक निजपतवार तुफानों की और घुमादो के जे बार मुतुफान आवे छे ए बाजु भुमावानों कईज फेरवानी कही छे नाविक नाव चलाने वाला जे नाव चला आवे छे एने सु केवाय छे नाविक नाव चलाने वाला मल्हा मांजी नीज अपनी पतवार नाव चलाने वाली लकडी अपनी पतवार तुफानों की दिशामे मोड़दो आज सिंदू ने विशुगला है लहरों का योवन मचला है कि आज समूद्र ने जहर उगल दिया है कठिन परिस्तितिया पेदा की है लहरे भी उमड कर तुम्हारी नाव को निगल जाना चाहती है आज हदाय में और सिंदू में साथ हुठा है जवार तुफानों की और गुमादो नाविक निजपतवार कि फिर भी परवा नहीं उदर समूद्र में जवार उठा है तो कवी के रदय में भी भावनाओ का जवार उमड रहा है उमड पड़ा है कि हे नाविक तू तुफानों सामनों करवा माटे तू शुकान तुफानोंनी दिशामा फेवरी दे आजे समूद्राई जेर उक्यू छे विकट परी स्तितियो उत्पन करी छे मोझा पन उच्रिने तारी नवकाने गड़ी जवा मागे छे शमूद्रमा भरती आवे छे तेम कभी ना रदय मापन भावनाओनी भरती आवे छे लहरों के स्वर में कुछ बोलो इस अगंड में साहस दोलो कभी कभी मिलता जीवन में तुफानों का प्यार तुफानों की और गुमादो नाविक निजपतवार के जैसे लहरों का स्वर उंचा हो रहा है जारे पानी मा लहरों आवे छे तेरे नों अवाज आवे छे एक कहूँ छे के जैसे लहरों का स्वर उंचा हो रहा है और उनका जूर बढ़ रहा है वैसे ही तुम भी तयार होकर अंधियों के सामने उठ जाओ और स्वयम आज मा कर देखो कि तुमने कितनी हिम्मत है जीवन में तुफानों का प्यार कभी कभी ही मिलता है बाकिय साली लोग ही जीवन में कठी नायों का सामना करते है हे नाविक तुम तुफानों का सामना करने के लिए अपने पतवार तुफानों की दिशा में मोड़ दो जेम समोद्राना मोजाना अवाज वदी रहा छे M, M नो जोर पण वदी रहिव छे तेम तो पण तैयार थैने वावा जुडाने शामे अडे खम उबो रहे अने तारामा केटली हिम्मद छे ते जोहिले जिवनमा तोफानों प्रेम भाग्येज मडे छे भाग्या साडी लोको तोफानों सामनों करी शके बधानामा हिम्मद पतिनती मुस्केली नो सामनों करवानी जे लोकोंने मुस्केली आवे छे एमा कवी एमा कवी एने भाग्या साली समझावया छें जेने इसान में मुस्केली आवी छे एने कवी एकिवा कहा छें भाग्या साली कवी कहें छें के जीवन मा तोफानों प्रेम भाग्येज मड़े छें के भाग्या साली लोकोच तोफानों नो सामनों करी शके छे यहे नाविक तू तोफानों ने सामनों करवा माटे तारू शुकान तोफानों ने दिशामा फेवरी दे यहां असिम निज सीमा जाने सागर भी तो यह पहचाने मिट्टे के पुतले मानवने कभी ना मानी हार तूफानों के और गुमादो नाविक निज पत्वार यहां समुद्रा और वह तूफान आज असिम दिखाई देते हैं उनका सामना सायद ही कोई करशके लेकिन मनुष्य सब कुछ कर सकता है हे नाविक तूम अपनी नाव लेकर चलो और सागर को भी बता दो कि मानव मिट्टे का पुतला है पड़ समुद्रा के शामने हार नहीं मानेगा मनुष्य ने कही भी अपनी हार नहीं मानी है कवे कहे छे के आ समुद्रा अने ते तोफानों आजी असिम देखाई छे तेमनों सामनों भाग्येज कोई करी सक्षे परन तुम मनुष्य बद्दूज करी शके छे हे नाविक तो तारी नाव लेने निक्डि पड अने सागने देखाडी दे के मानवी माटे नू पुतडु होवा छत्ता समुद्रनी सामे हारी नहीं शके मनुष्य क्याक पण होतानी हार मानी नथी के मानस छे माटे माथी बनेलो छे पण ते समुद्रनी सामे पण हारी नहीं शके मनुष्य क्या हार मानी न थी लेके मनुष्य दरेक मुस्केली नो शामनों करिलो छे के हे नाविक तो तुफानों नो शामनों करवा माटे तारू शुकान छे ये तुफानों ने दिशा मा फेवरी दे सागर की अपनिक शमता है पर मांजी भी कब थकता है जब तक सांसों में श्पदन है उशका हाथ नहीं रुकता है उसके ही बल पर करडाले सातों शागरपार तुफानों के और गुमादो नाविक निजपतवार कवी कहते है कि समुद्र के पास उसकी अपनी लहरों की सकती है पर मांजी के पास भी हिम्मत है आत्मविश्वास है मांजी एटले के नाविक नाविक माटा सब्दा वप्रायरों छे ही मांजी नाविक निवाद करी जया ही समुद्र के पास उसकी अपनी लहरों की सकती है पर मांजी के पास भी हिम्मत है आत्मविश्वास है वह थकना नहीं जानता जब तक नाविक की सांसे चल रही है तब तक वह अपने नाव आगे बढ़ाता है जाएगा हे नाविक तुमने अपने हिम्मत और ताकात के सहारे साथ समुद्र पार कर डाले है अपनी नाव के साथ इशी प्रकार आगे बढ़ते रहो हे नाविक तुम अपने पतवार तुफानों की और गुमादों अहीं कवी यू कहे छे कि समूद्र नी पासे तेना मुझानी ताकात छे पड़ नाविक पासे तो हिम्मत औने आत्मवी स्वास छे ठाकने ते गणकार तो नथी जियां सुदी नाविक नो स्वास चाली रहे हो छे ते पोतानी नौका एटिके होडी आगल धपावतो ज रहे से हे नाविक ते तारी हिम्मत औने ताकात ना बढ़ी साथे समूद्रों पार कर्या छे माटे पोतानी नौका साथे आगल बत्तो रहे हे नाविक तारू शुकान तोफानोनी तरफ फेवरी दे औहिं कवे है आगावियमा कवे समझाविू छे के आपणा मा पूरो आतम विश्वास अने साहस होँ जुई जो आपणामा आतम विश्वास हसे तो पन आपणे कोई पन मुष्केली नो सामनो करी शकी सु अहिं मनुष्य निवाद करी छे के मनुष्य चेक माटे नो फुतुडू छे छाता ते सम्मुद्र सामे हार मानी शक्तो नथी अहिया आपड़ू आ कावय पुरू थाय चे अने कवी बहु मस्त कावय मां समझावी हतु हवे दरेके कावय मां दरेक मित्रों ने ख्याल आवी गयो हसे कि जहारे आपड़ू जीवन छे कवी एक संगस माई जीवन आपड़ू छे आपड़ा जीवन मा घणे बदी मुस्केलियो तकलीफो आफ़तो आवे छे आपड़ामा पुरे पुरू आत्मविश्वास अने साहस्ती आपड़े मुस्केलियो सामनों करवो जोई बगवाने आपड़े आ संसार आपयो छे आजीवन आपयो छे आजीवन नीच अपड़ी नार छे आणे पार करवाने छे अने पार करवा माटे आपड़ामा आत्मविश्वास अने साहस्वावों जोई अहीं वाव मस्तकावियामा समझावियो छे के समुद्रना मोजा नी वाद करी छे के मोजामा जेटलू जोड़ छे इटला जोड सामे इटली ताकत सामे वावा जोने सामे अडिक हम बोर है छे मानस अने आपड़ामा केटली हिमत छे ए जीवन ना तोफानों नो प्रेम अने अहीं कवे ए लोकों ने भाग्या शारी गणा आवया छे के भाग्या działी लोकों हो जोड़ामा जोड़ामा जोड़ी हिमत जोड़ामा जोड़ामा कातले पुतानी नवका धपावे छे, एम आपना जीव मा जया सुधी स्वास चाले छे, त्या सुधी आपने मुस्केलेनों सामनों करवानों छे, आहीं मत्हारिने बेश्वानु नथी, तो ही आपड़ों काव्या पुरू थाये छे मित्रों, आहीं छे सब्दार्थ, नाविक, नीज अपना पतवार नाव चलाने की तिकोनी लकडी चप्पू जवार तुफान शमुद्र में पानिक का बढ़ना अगंड आंधी अश्रिम सिमाहिन जिसकी कोई शिमान न हो क्षमता, शक्ती, योग्यता, श्पदन, चेतना, धड़कन, बलपर, शहारे दरेक मित्रों ए पोताने हिंदीरे नोटबुक मां काविया अने सब्दार लखवाना छे अहीं एना पची छे अभ्यास, प्रश्ण एक सुद्ध उच्चारण कीजिए, आतमारे सुद्ध उच्चारथी फांचवानों छे तुफान, सिंधू, योवण, रदय, अगंड, मिट्टी, स्पदन प्रश्ण बे, तुफानों की और इस काविया का शहुगान कीजिए, प्रश्ण बे मां मित्रों तमारे काविया घावानी छे प्रश्ण के मोखीक उत्तर दिजे प्रश्ण तमारे मोखीक जा फाना चे पन तमारे नोट मुख मा लखवाना चे मित्रों एक नम्बर्ण प्रश्ण तुफान के और घूमादो नाविक निज़ि पतवार ऐसा कवी ने क्यो कहा है एनो उत्तर छे मित्रों तुफान कठी नायों का प्रतीक है कठी नायों से गवरा कर भागना कायरता है कठी नायों का डड़ कर सामना करने में ही बहादुरी है जीवन में आने वाली कठी नाया मनुष्य को बहुत कुछ सिखा देती है उनसे हमें हमेशा आगे बढ़ने की प्रेणा मिलती है इसलिए कवी ने नाविक से कहा है कि तुम अपने नाव तुफानों की और गुमा दो प्रश्णवें तुफान भी तो यह पहचाने में क्या पहचाने की बात कही गई है एनो उत्तर छे मित्रों समस्या आने पर हमें क्या करना चाहिए एनो जवाब छे समस्या आने पर हमें भयबीत नहीं होना चाहिए सांती और धिरच से शमस्या का उचित उपाय खोजना चाहिए प्रस्ता नमबर चार इस अगंड में साहस तोलो का क्या अर्थ है एनो जवाब इस अगंड में साहस तोलो का अर्थ है कि यह तुम्हारे साहस की परिक्षा का समय है ऐसे कठिन समय में ही मनुश्य को अपने आपको परखने का मौका मिलता है प्रस्ता चार कविता को पढ़कर उसके नेचे दिये गए प्रस्तों के उत्तर दिजिये कविता पीचे मित्रो किताबे कुछ कहना चाहती है किताबों में चिडिया चह चहाती है किताबों में खेतिया लह लहाती है किताबों में जरने गुन गुनाते है परियों के किसे सुनाती है किताबों में रॉकेट का राज है किताबों में साइन्स की आवाज है किताबों का कितना बड़ा संसार है किताबों में ग्ञ्ञानकी भरमार है क्या तुम इस संसार में नहीं जाना चाहोंगे किताबे कुछ कहना चाहती है तुम्हारे पास रहना चाहती है मित्रो आ कविता चे एना पर्थी अपने आप्रष्णना जवाब लखवाना चे प्रष्णो एक प्रष्ण के उचित विकल पर सही का निशान लगाईए क किताबों में कौन चह चहाता है तोता मोर चिडिया तो साचो जवाव से चिडिया ख किताबे किसके किस से सुनाती है राजा परिया किसान साचो उत्तर चे परिया ग किताबों में किसके लह लहाने की बात है अप्सन छे खेतिया जरने बाग साचो जवाव से खेतिया प्रष्ण में निचे दिये हुए सब्दों का वाक्यों में उप्योग कीजिए अहीं जे सब्दा आप्या चे मित्रों एना वाक्यों में प्रवयोग करवानों छे पहलो छे परिया तो वाक्यों छे परिया स्वर्ग में रहती है किसा एनो वाक्यों बरत ने मुझे एक किसा सुनाया प्रण नमबर छे संसार एनो वाक्यों उत्तम से आपके संसार में चार चांद लग जाएंगे चार नमबर छे भर्मार एनो वाक्यों छे मेले में खिलोनों की भर्मार थी प्रश्ण त्रण प्रश्णों के उत्तर लिखिये अहीं प्रस्था प्या जैना, जवाब अपड़े कावियमाथी सोती ने लखवाना जै किताबों में क्या क्या है? जवाब किताबों में चिडिया की चचहा हट, खेतों का लह लहाना, जर्नों का गुन-गुनाना, परियों के किसे, रॉकेट का राज, साइंस की अवाज और ग्ण्यान का बंडार है ख, हमें किताबे क्यों पढ़नी चाहिए, एन उत्तर छे मित्रों, किताबों से हमें तरह तरह की जानकारी मिलती है, किताबे हमारा ग्ण्यान बढाती है, वे हमारा मनोरंजन करती है, इसलिए हमें किताबे पढ़नी चाहिए अहीं छे प्रश्णा घ, किताबों में ग्ञ्ञान की भर्मार है, ऐसा कवी ने क्यों कहा है? एनो जवाब छे, किताबों से हमें इतियास, भुगोल, नागरेक सास्त, आदि का ग्ञ्ञान होता है विग्ञान का ग्ञान भी हमें किताबें देती है दर्म और अध्यात्म का ग्ञान भी पुस्तकों से ही मिलता है हमें पुस्तकों से विवित विशयों का ग्ञान मिलने से हम कह सकते है कि किताबों में ग्ञान की भर्मार है अई छे ग, इस काव्य को उचित सिर्शक दिजिए तो उचित सिर्शक छे किताबे प्रश्ण पांच चित्रा देखकर दिए गए सब्दों की मदद से छोटी सी कहानी बना कर अपने वर्ग में शुनाईए अहीं चित्रा अपेलू छे मित्रों अने अहीं सब्दा अपेला छे एना पर्थी अपड़े कहानी बनावाने छे सब्दों छे सुबह, गर, मेला, खिलोने वाला, धेर सारे, बच्चे, जगाना, खरिदा, खूश, मुर्गा, रात, बक्षा, बाग हवे आँ चित्रा अने असब्दों पर्थी अपड़े कहानी बनावाने छे बोलू नाम का एक लड़का था, नाम के अनुसार ही वह स्वभाव से बहुत बोला था एक दिन वह मा के पैसे लेकर पास के घाव में लगे मिले में गया साथ में उसका बड़ा भाई पी था मेले में बोलू ने एक खिलोने वाले के पास देर सारे खिलोने देखे कईस बच्चे उससे खिलोने खरीद रहे थे बोलू ने दो रुपईये में एक मुर्गा खरीदा उसे सुरक्षित रखने के लिए उसने मेले में से एक बक्सा खरीदा बक्से में मुर्गा रखकर दोनों भाई गर लोटें मुर्गे के खिलोने के कारण बोलू बहुत खुश था रात में उसने मा से कहा मा तो सबेरा होने पर मुझे मत जगाना मुर्गा बांग देगा तो मैं आप फी उठ जाओंगा मा मुस्कुराई और चुप रही सबेरा हुआ सूरज भी निकलाया भोलू बहुत देर से उठा उसने मा से पुछा क्या मुर्गे ने सुबह बांग नहीं दे मा बोली अरे बोलू तो सच मुझ बहुत भोला है बला मिट्टी का मुर्गा कही बांग दे सकता है यहीं सुनकर बोली की सारी खुशी छुमंतर हो गई तो आनिते कहानी छे आना पड़ती जे बना भी हती आपड़ी में जी तमने मंचा आवे संभड़ा भी छे वांची ने ए दरेक मित्रों आवे ते पूतानी नोटबुक मा लखवानी रहसे प्रश्णाचा आपके घाव में बाड़ आई तो इस समय आप क्या करेंगे घाव छोड़कर चले जाएंगे या घाव वालों की मदद करेंगे अपने विचार कारण शह बताईए तेनों जवाब छे मित्रों मेरे घाव में बाड़ आई आ जाए तो मैं अपने घाव में ही रहूंगा और अपने यथा सकती घाव के लोगों की मदद करूंगा घाव पर आपती आने पर घाव छोड़कर भागना तो कायरता है आपती के समय अपने घाव वालों की मदद करना हमारा करतविया है मैं अपने पडोशियों और मित्रों के परिवारों की हर तरसे सहायता करूंगा मैं यथा सकती उनकी जरूरतों को पूरा करने का प्रयत्न करूंगा उस समय यही मेरा धर्म होगा और मैं साहस पूर्वक इस धर्म का पूरी तरह पालन करूंगा प्रश्ण साथ निचे दिये घए वाक्यों में से रेखां कित सब्दों के विशेशन बनाईए और उनका वाक्यों में उप्योग किजिये अहीं एक नमबर छे मित्रों उनकी इमानदारी से सारा नगर परीचीत है तो ही तेमें जुओ छो अहीं अंडरलाइन आपेली छे इमानदारी नानेचे अंडरलाइन इलेके रिखां कित करेली छे तो यहनों जवाब आवसे इमानदार इमानदार निसामील आवसे इमानदार औने वाक्यों बनावानुचे यह इमानदार रेकती है में नमबर हमारी अमीरी लोगों को उप्योगी होगी अमीरी सामेनों विशेश चनाव से अमीर वाक्य बंसें उस होटल में अमीर लोग ही आते है त्राण नमबर हिमालाई परवत की उन्चाएं देखने लायक है उन्चाईनों विशेशन छे उन्चा वाक्य छे योग्य तासे ही उन्चाँ पद मिलता है चार नमबर लक्समेबाई वीर्टा पूर्ण लडी वीर्टानों विशेशन छे वीर वाक्य सिवाजी वीर पुरूस थे पांच दुसरों की बुराई करना पाप है बुराई एनो विशेशन छे बुरा वाक्य हमें बुरे लोगों से दूर रहना चाहिए प्रश्का आण कहां वतों का वाक्यों में प्रयोग कीजिए एक नमबर उल्टा चोर कुतवाल को डाटे वाक्य छे मित्रों गलती तुम्हारी है और दोश तुम मुझे दे रहे हो अरे वाँ उल्टा चोर कुतवाल को डाटे वे नमबर न रहेगा बास न बजे की बासुरी वाक्यों टीवी के कारण तुम लोग पढ़ नहीं शकते तुम्हारे लिए यही अच्छा रहेगा कि टीवी ही निकाल दिया जाए न रहेगा बास न बजे की बासुरी तुम्हारे नमबर चार दिन के चांदने फिर अंधेरी रात वाक्यों रामु को सिर्फ दो महिने के लिए नौकरी मिली थी दो महिने होने पर रामु ने कहा चार दिन के चांदने फिर अंधेरी रात चार नमबर प्रश्चन अब पच्ताय होत क्या जब चिडिया चुग गई खेत वाक्य राकेस परिक्षा में उनितन हो गया तो परिक्षा के लिए परियाप्त परिश्रम न करने पर पच्ताता रहा था उस समय आलसी बेटे से पिता ने कहा अब पच्ताय होत क्या जब चिडिया चुग गई खेत स्वाध्याई प्रश्चन एक प्रश्चन के उत्तर लिखिये प्रश्चन नमबर एक कवी ने मनुश्य की कौन सी विसेश्था की और इशारा किया है एनो जवाब आउसे मित्रो कवी सिव मोंगल सी ने शुमन ने कहा है कहते है कि मनुश्य सब कुछ कर शकता है उसने कभी हार नहीं मानी वह ठकना नहीं जानता जब तक उसमें सांस है तब तक वह आगे ही बढ़ता जाएगा अपने अदम्य साहस और अदबुद आत्मविश्वास के बल पर ही उसमें साथ सागर पार किये है कभी ने मनुश्य के अपार साहस अथक सकती और घजब के आत्मविश्वास की और इशारा किया है प्रश्ण बे जवार कहा कहा उठा है एनो जवाब छे मित्रों एक और शमुद्र में जवार उठा है तो दुस्त्री और कभी के हदय में कभी के रदय में भावनाओं का जवार उठा है इस प्रकार शमुद्र और कभी रदय उन दोनों स्थानों पर जवार उठा है प्रश्ण अत्रान समुद्र ने कैसा रुपधारन किया है जवाब समुद्र में बड़े जोरों का तुफान आया है उसे देखकर ऐसा लगता है जैसे वह जहर उगल रहा है समुद्र से लहरे इस प्रकार उठ रही है जैसे वे माजी की नाव को निगल जाएंगे तुफानी समुद्र ऐसा लग रहा है जैसे उसका सावना कोई नहीं कर शकता साघर के जवार ने बड़ी कठीन परिस्तितिया पैदा कर दी है तुफानी समुद्र आज अपने असिम सक्ती दिखाने पर तुला हुआ है उसकी लहरों ने जैसे मनुष्य को पराज जीत करने की ठान ली है इस प्रकार शमुद्र ने बड़ा उग्र रुप दारण किया है प्रश्णा चार कवी ने मनुष्य को मिट्टी का पुटला क्यों कहा है जवाब चेनो मनुष्य धर्ती पर जन्म लेता है वह मिट्टी में खेल खेल कर बड़ा होता है मिट्टी में उत्पन होने वाले पदार से ही मनुष्य का पालन पोशन होता है मिट्टी उसकी मा है मनुष्य के मर जाने पर उसका सरीन मिट्टी में ही मिल जाता है इस प्रकार मनुष्य अपने जन्म से लेकर मृत्यु तक मिट्टी से जुडा रहता है मिट्टी से मनुष्य की इसी अभिन्नता के कारण कवी ने मनुष्य को मिट्टी का पुतला कहा है प्रश्ण पांच मांजी कब तक कारिय करता है? उत्तर छेनो शमुद्र अगर सकती साली है तो मिट्टे का पुटला मांजी भी कम नहीं है उसमें अदबुस साहस और अनोखी सकती है इसलिए वह कभी ठपता नहीं है जब तक उसके सरीर में प्रान है जब तक उसकी सासों में चेतना है तब तक मांजी का हाथ रुखने का नाम नहीं लेता वह संगर्स करना नहीं छोड़ता इस प्रकार मांजी ने अपने अंतिन सास तक कारिय करता है प्रश्ण बे इस काव्य का भावार्थ अपने सब्दों में लिखिये एनो जवाब छे तुफानों की और कवीता में कवी शुमन ने बताया है कि यहां संसार एक सागर है और प्रत्यक मनुष्य अपने जीवन रुपी नाव का नाविक है संसार में तुफानों कठी नाईयों की कमी नहीं है मनुष्य का कर्तव यह है कि वह उन कठी नाईयों में अपना धैर्य न खोए और साहस से उनका सामना करे कठी नाईयों में ही मनुष्य के साहस बल और मुद्धी की परिक्षा होती है इसलिए वह कठी नायों का स्वागत करे और उन पर विजय प्राप्त करे विद्याथी मित्रों अपनों कविता छो पुन थाय छे आपड़ू आजनू होमवर्क छे दरेके काविया पोताने हिंदी नी नोटबुक मा कंपलसरी लखवानू रेसे काविया पच्छी सब्दात लखवाना छे अब्यास अने स्वाध्याई दरेक विद्याथी मित्रों हिंदी नी नोटबुक मा लखवू आउजो मित्रो